इस बात में कोई शक नहीं कि डैम्स इस दुनिया के वो सूपर स्टार्स हैं जिनके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता साथ ही इस बात में भी कोई शक नहीं है कि इनके बिना हम इस छोटे ते ग्रह पर खुद को बसा ही नहीं सकते थे ये असल में बहुत बड़ी मात्रा में पानी को इकठा करके रखने का काम करते हैं ये आज हमें हमारे जीवन के लिए सबसे जरूरी पानी उपलब्द करवाते हैं साथ ही ये हमें वो उर्जा भी प्रदान करते हैं जो हमारे जीवन को असान बनाती है लेकिन हमें ये भी नहीं बूलना चाहिए कि इनी बड़ी-बड़ी दिवारों के ऊपर इतना दबाव हमेशा बना रहता है कि वो कभी भी जवाब दे सकती है आमतोर पर ये अपना काम हमेशा बखुबी निवाते हैं लेकिन बदकिस्मती से ये बुरा समय कभी भी शुरू हो सकता है और तब पता चलता है कि किसी डैम का या तो कोई हिस्सा या फिर पूरा डैम ही धुस्त होने की कगार पर है और आज मैं आपको कुछ ऐसे ही डैम्स के वहार रहने वाले लोगों ने कई बार सरकार को ये बताया कि इसकी दिवारों में कई जगे छोटे बड़े क्रैक्स आ चुके हैं इन त्रेडों को आए कई साल बीच चुके थे लेकिन इस पर किसी ने भी ध्यान नहीं दिया क्योंकि किसी को समझ नहीं आ रहा था कि ये डै देम की जिम्मेदारी नहीं ले रहा था तो वहार रहने वाले लोकल लोग ही उसका थोड़ा बहुत ध्यान रख रहे थे लेकिन फिर दो जुलाई 2019 की रात आई तेज बारिश के साथ डैम पानी से भर कर ओवरफलो हो चुका था और तभी आदी रात में ही लोगों को पता चला कि ये डैम तो पूरा ढह चुका है एक जटके में इस डैम का पानी साथ गावों में बाड़ ला देता है और इसके बहाव में घरों के साथ सा जानवर तक बह निकले इस घटना जे पूरे तीन हजार लोग प्रफावित हुए और बदकिसमती से 19 लोग इस हाथसे में म जमा हो गए थे और उन्होंने ही इस डैम की दिवारों को इतना नुकसान पहुंचाया कि वो तूटने पर मजबूर हो गई दोस्तों जब भी हम लाउस देश की बात करते हैं तो कोई भी उसके अंदर से उभरती हुई हाइड्रो पावर की शक्ती पर कभी ध्यान नहीं देता लेकिन ओटपिंस प्रोविंस में बना एक डैम का ग्रूप इस पूरी दुनिया को हैरत में डाले हुए है और इसी जगें बहुत बड़ी मात्रा में स्वच उर्जा बनाई जाती है अब आप सोच सकते हैं कि ये डैम कितना जरूरी होगा और इसका खयाल रखना कितना मुश्किल काम होगा लेकिन तबी इस ग्रूप में बने एक डैम में एक समस्या देखी जाती है और तुरंत दिगारियों को इसकी सूचना भी दी जाती है साथी आसपास मुझूद सभी गाउं को खाली कराने के निर्देश आते हैं और कारीकर डैम को ठीक करना शुरू भी कर देते हैं लेकिन तबी तेज बारिश शुरू हो जाती है और डैम पर काम कर रहें लोगों के काम करने की गती धीमी हो जाती है साथी जो लोग गाउं को खाली कर रहे थे उन्हें भी अपने घरों में दूपकना पड़ता है पूरी रात बारिशोनी की वज़े से 23 जुलाई 2018 की सुबह आती है और वहीं हुआ जिसका डर था डैम की दिवारे तूट कर सुबह नो बजे तक 6 गाउं को पूरी तरह से पानी से भर देती है यहाँ पानी इतना गहरा खड़ा हो जाता है कि लोगों को अपने घरों की छट पर चड़ना पड़ता है 6600 लोग एक ही जटके में भेगर हो जाते हैं और लगबग 120 लोगों के लापता होने की खबर आती है काज़ेल अगाश डैम काज़कस्तान के अलमाटी प्रोविस में बने काज़िल अकाश डैम और इसमें हाथसा होने की तयारी कई सालों पहले से ही की जा रही थी तेजबारिश और एक दम से तापमान में भडोतरी ने डैम की दिवारों को अंडे की तरह तोड़ कर रख दिया जिससे एक बड़ी मात्रा में पानी पासी बने कज़वे में जागुसा और इस बाड़ में घर रोड जहां तक की हाईवे पर बना एक ब्रीज तक पूरी तरह से डूब जाता है इस घटना में पूरे 43 लोगों की दर्दनाक मोत होती है लेकिन वहां के लोकल लोग बताते हैं कि इन मोतों का आकड़ा 200 से जारा था मोतों का तो सही से आकड़ा मुझे भी नहीं पता लेकिन मार्च 2010 में हुआ ये हाथसा जिसने भी देखा वो इसे कभी भूल नहीं पाएगा लेकिन इसाथसे ने पूरी दुनिया में खलबली मचा दी कि अगर अपने डैम का सही सिध्यान नहीं रखोगे तो ऐसा हाथसा कभी भी हो सकता है किनिया के रिफ्ट वैली में बना पाटेल डैम एक फूल के अकार में बना हुआ डैम है और एक समय पर इसे दुनिया के सबसे मजबूत और टिकाओ डैम समें गिना जाता था लेकिन दो महीने तक चली लगातार बारिश ने इसके धाचे को कमजोरी में लाकर खड़ा कर दिया पासी में मौजूद पहड पर बने जंगल में आई बाड ने डैम के अंदर और बाहर कई छोटे बड़े पत्रों को लाकर खड़ा कर दिया इस वज़े से डैम बूरी तरह से शती गरस्त हुआ और तभी 9 मई 2008 का दिन आया जब डैम में मौजूद दिवारों में से एक इतना तनाव बरदाश नहीं कर पाई और पाने का समुंद रही आजपास के शेत्र में फूट पड़ा इस हाथसे में दो गाउं पूरी तरह से डूब गए 47 लोगों की अधिकारिक आकड़ों के हिसाब से मोध हुई और साथ में 40 अलग से लापता हुए जिनका आज तक पता नहीं चल पाया अब मैं आपको एक चोका देने वाली बात बता देता हूँ जब सरकार ने जाकर बाकी बची हुई डैम की दिवारों को चेक किया तो पता चला कि ना सिर्फ ये दिवारे भी तूटने को तयार थी बलकि ये सारे चोटे बड़े डैम्स सरकार से बिना आगया लिए बनाए गए गए थे इसलिए ये सभी गैर कानूनी थे यहां रहने वाले लोगों ने बताया कि ये डैम्स पिछले 20 सालों से ऐसे ही यहां खड़े हैं किसमत से बाकी बचे हुई डैम्स उस से में नहीं तूटे और सरकार ने उन डैम्स को खाली करवा डाला और वो आज भी पूरी तरह से लावारिस हैं और अब या तो वो अपने अंदर फिर से पानी आने का इंतजार कर रहे हैं या फिर वो अपने गिरने का इंतजार कर रहे हैं सयानो सुशनैशकाया डैम्स रश्या में बना सबसे बड़ा हाइडरो एलेक्ट्रिक डैम जिसे सायानो सुषन एशकाया डैम के नाम से जाना जाता है इसकी उचाई असी मंजिला बिल्डिंग के जितनी है और ये पूरे एक किलो मिटर लंबा है ये डैम इतना बड़ा है और इसे इतनी जादा उर्जा बनाई जा सकती है कि ये 38 लाग लोगों की शहर को उर्जा प्रदान कर सकता है इसके अंदर पूरी 10 बड़ी बड़ी टर्बाइन लगी हुई है लेकिन तभी 17 अगस 2009 का दिन आया यहां कारीगर आय हुए थे जो की आमतोर पर यहां की सर्विस करने आती ही है दिक्कत तब शुरू हुई जब बंद पड़ी टर्बाइन नंबर 2 को फिर से शुरू किया गया समय सुबे 8 बजे का था और तब ही यहां एक धमाका हुआ यह धमाका टर्बाइन में हुआ था और इतनी विशाल काए एवं भारी वरकम यह टर्बाइन हावा में पूरे 50 फीट तक उचली डैम में लगे सभी सुरक्षा के उपकरण इस हाथसे को होने से नहीं रोक पाए इस टर्बाइन में मौझूद 40 तंद तेल बाहर निकलना शुरू हुआ और जाकर सिधा अनीसा नदी में मिल गया किसमत से इस डैम की कोई दिवार नहीं टूटी वरना इससे जो जानमाल का नुकसान होता वो दुनिया भर में सुरक्यों का कारण बन जाता दोस्तों आपको इन में से सबसे बदकिसमत डैम कौन सा लगा मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और इस वीडियो का पार टू चाहिए हो तो कमेंट में पार टू जरूर लिखें ऐसी ही इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिस्टीरियस दुनिया को अभी सबस्क्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में ये वीडियो देखने के लिए